नमस्कार दोस्तों, वैसे देखा जाए internet लिटरली एक नेट की तरह है। करोड़ों स्मार्टफोन्स, कंप्यूटर, सर्वर्स और ढेरों डिवाइसेस से बना एक नेट। इस नेट में आप कुछ दो तीन धागे काट दो या दस पंद्रह धागे काट दो, कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कनेक्शन बनाने के ढेरों और तरीके मिल जाएंगे। इस नेट के एक एरिया को आप कट ऑफ कर सकते हो, जैसे कंट्रीज जब अपने देश के अंदर या कुछ रीजन के अंदर internet को ब्लॉक कर देती हैं, बंद कर देती हैं। लेकिन अगर हम लार्ज स्केल पर बात करें, दुनिया के लेवल पर बात करें, तो दुनिया भर के सारे internet को एक साथ क्रैश करना या स्विच ऑफ करना थियोरेटिकली पॉसिबल है, लेकिन प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है। लेकिन इस प्रैक्टिकली इंपॉसिबल चीज को अचीव करने के कितने करीब आप आ सकते हो, इसका एक रियल लाइफ एग्जांपल हमें देखने को मिला कुछ दिन पहले, जब Facebook, WhatsApp और Instagram तीनों बड़ी सोशल मीडिया ऐप्स डाउन चली गई, काम करना बंद कर दिया इन्होंने पांच छह घंटे के लिए।
Hundreds of millions of people around the world using some of the most popular social media sites, Facebook, Instagram, and WhatsApp, have been forced offline in a major global blackout.
A very big issue <laughs> at a day when there are a lot of other negative headlines about the company, guys.
So this is what happens when you have such a concentration of three of the most broadly used apps and communication services globally concentrated within one owner, right?
As the head of uh, user safety. Uh, we're gonna see more of this fallout, uh, starting tomorrow.
अब मुझे पता है आप क्या सोच रहे होगे कि ये तो internet नहीं है, internet इसके अलावा भी बहुत कुछ है। लेकिन ये मत भूलिए दोस्तों कि दुनिया में मिलियंस ऑफ लोगों के लिए यही internet है। जब आप internet को इस्तेमाल करते हो, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम आप WhatsApp पे किसी को टेक्स्ट मैसेज भेजने के लिए करते हो, या Facebook या Instagram ब्राउज करने के लिए करते हो, या फिर यूट्यूब पे वीडियोस देखने के लिए करते हो। अगर हम कई डेवलपिंग कंट्रीज की बात करें, ढेरों ऐसी अफ्रीकन कंट्रीज हैं जो Facebook के फ्री बेसिक्स को इस्तेमाल करती हैं, यानी उनके स्मार्टफोन में फ्री बेसिक्स की ऐप डली है जिसका इस्तेमाल करके वो बिना डेटा चार्जेस के Facebook को विजिट कर सकते हैं, और कुछ और गिनी चुनी वेबसाइट्स हैं जो प्री डिसाइडेड है Facebook के द्वारा, सिर्फ उसे ही विजिट कर सकते हैं और उन, उनके अलावा कोई और ऐप नहीं चलती, वो बाकी internet को एक्सेस ही नहीं कर सकते। अगर आपको याद हो 2016 के अराउंड इंडिया में भी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी इस चीज को लेकर कि Facebook इंडिया में फ्री बेसिक्स लाने वाला था, लेकिन थैंकफुली जनता ने आवाज उठाई थी इस चीज के अगेंस्ट और फ्री बेसिक्स को इंडिया में अपने ऑपरेशंस कैंसिल करने पड़े। लेकिन इतने ढेरों लोग जो कि आज के दिन फ्री बेसिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके लिए Facebook डाउन जाने का मतलब है पूरा internet डाउन जाना। जब ये Facebook WhatsApp डाउन गए, हम सब लोगों ने इस चीज का काफी मजाक भी उड़ाया था, मीम्स भी बनाए थे कि ये देखो अब, अब लोग फाइनली ऑफलाइन अपना किसी चीज में टाइम बिता पाएंगे, लोगों को फालतू के WhatsApp फॉरवर्ड्स नहीं देखने को मिलेंगे। लेकिन रियलिस्टिकली बात करें तो ढेरों ऐसे छोटे बिजनेसेस हैं जो Facebook पर डिपेंडेंट है अपना बिजनेस चलाने के लिए। कई छोटे होटल्स हैं जो सिर्फ Facebook मैसेजेस या WhatsApp का इस्तेमाल करते हैं कस्टमर्स के साथ कम्युनिकेट करने के लिए। कई ऐसे लोग हैं जो बाकी ऐप्स में लॉगिन करते हैं Facebook लॉगिन का इस्तेमाल करके।
तो अगर आप जूम पर Facebook का लॉगिन यूज कर रहे हैं तो आप अपनी बिजनेस मीटिंग नहीं कर पाएंगे जब Facebook डाउन था तो। तो बहुत से लोग ऐसी ही बाकी ऐप्स को एक्सेस नहीं कर पा रहे, स्मार्ट टीवी को एक्सेस नहीं कर पा रहे अगर उन्होंने Facebook लॉगिन यूज किया था तो। ओवरऑल मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ये जो Facebook, WhatsApp, Instagram जब डाउन गए, दिखने में ये चीज काफी लाइट हार्टेड सी लग रही थी हमें, लेकिन इसके काफी भयंकर कॉन्सिक्वेंसेस थे दुनिया में कई लोगों के लिए, क्योंकि Internet काफी सेंट्रलाइज्ड बन गया है आज के दिन। एक टाइम था जब WhatsApp, Instagram, Facebook तीन अलग कंपनीज हुआ करती थी, लेकिन Facebook ने इन दोनों कंपनीज को खरीद लिया और अब सब कुछ Facebook के कंट्रोल में आ गया है। और ये चीज इतनी सेंट्रलाइज्ड है कि अब Facebook क्रैश करता है तो WhatsApp और Instagram भी क्रैश कर जाते हैं। इमेजिन कीजिए कि Google के सर्वर्स भी क्रैश कर जाते हैं तो जीमेल और यूट्यूब भी काम करना बंद कर दे। Internet आज के दिन इतना सेंट्रलाइज हो गया कि दो तीन कंपनीज ही पूरे Internet को मानो हैंडल कर रही हो। लेकिन जब Internet एक्चुअली में इन्वेंट किया गया था दोस्तों, तो इसका ओरिजिनल पर्पस इसका बिल्कुल उल्टा था। आइए इसके इतिहास को देखते हैं। जमाना था कोल्ड वॉर का। यूएसए और सोवियत यूनियन के बीच में कोल्ड वॉर चल रही थी। अमेरिकन साइंटिस्ट और मिलिट्री एक्सपर्ट्स को डर था कि अगर सोवियत यूनियन अमेरिका पर हमला करता है, एक मिसाइल से भी उनका पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम डिस्ट्रॉय हो सकता था, क्योंकि इनका जो कम्युनिकेशन का सिस्टम था उस वक्त वो काफी सेंट्रलाइज था, जैसे कि लैंडलाइन फोन्स होते थे। उन्होंने सोचा कि अगर हमें अपने सिस्टम को और सिक्योर बनाना है तो इसे डिसेंट्रलाइज करना पड़ेगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ एक सिंगल कंप्यूटर पर हम रिलाय करें कि सारे कम्युनिकेशन उसी के थ्रू जा रहे हैं, या फिर किसी सिंगल कम्युनिकेशन वायर पर या लाइन पर हम डिपेंड रहे। ऐसी decentralization होनी चाहिए कि अगर पूरे सिस्टम का कोई एक पार्ट भी फेल हो जाता है तो बाकी का पार्ट कम से कम फंक्शन करता रहे। 1962 में एमआईटी के एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था ये, ये यूएसए की डिफेंस डिपार्टमेंट की एक एजेंसी थी आरपा करके, एडवांस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स एजेंसी, उसमें काम करते थे। इन्होंने सॉल्यूशन प्रपोज किया कि सारे कंप्यूटर्स के बीच में एक गैलेक्टिक नेटवर्क होना चाहिए, एक ऐसा नेटवर्क जिससे सरकार और सरकार के लीडर्स कम्युनिकेट कर पाए एक दूसरे से, इवन if Soviet union हमारे देश का टेलीफोन सिस्टम डिस्ट्रॉय कर दे तो। तो 1969 में इसी आइडिया के बेस पर एक कंप्यूटर नेटवर्क डेवलप किया गया जिसका नाम था ARPANET, advance research projects agency network. ये उस वक्त के कंप्यूटर्स को लिंक करता था।
1968 was the year Larry Roberts sought out the engineers to build the Advanced Research Projects Agency's computer network, the ARPANET, the acorn that would grow to become the mighty Internet.
उस वक्त कंप्यूटर्स मौजूद थे यूनिवर्सिटीज, गवर्नमेंट एजेंसीज में, डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर्स के पास, और जो उस टाइम के कंप्यूटर्स थे वो बहुत बड़े हुआ करते थे, उन्हें मेन फ्रेम्स कहा जाता था और उन्हें स्टोर करने के लिए पूरी की पूरी बेसमेंट भर जाती थी। अब इस आरपानेट ने कंप्यूटर्स को एक दूसरे से लिंक तो कर दिया, लेकिन एक प्रॉब्लम आई।
हर कंप्यूटर उस टाइम पर अपनी भाषा बोलता था, अलग अलग सॉफ्टवेयर्स डले थे उनमें और इनकम्पैटिबिलिटी देखने को मिली इन कंप्यूटर्स के बीच में। एक कंप्यूटर अगर किसी दूसरे सिस्टम का इस्तेमाल करता हो तो इसका बेसिकली मतलब यह था कि आप हिंदी में लेटर लिख रहे हो और फ्रांस भेजते हो और एक्सपेक्ट करते हो कि एक फ्रेंच स्पीकर आपका हिंदी में लेटर समझ पाएगा। इसका सोल्यूशन निकाला गया Internetworki, यानी अलग अलग नेटवर्क्स को एक दूसरे से कम्युनिकेट कराना। दो आरपा के रिसर्चर्स थे, रॉबर्ट कान और विंट सर्फ। इन दोनों ने डेवलप किया एक तरीका कि ये सारे कंप्यूटर्स एक दूसरे से बात कर पाएं, अलग-अलग भाषा समझ पाएं एक दूसरे की। इस इन्वेंशन को कहा जाता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या फिर टीसीपी। बाद में इन्होंने एक एडिशनल प्रोटोकॉल भी इसके आगे ऐड कर दिया था, Internet प्रोटोकॉल। तो इसे हम आज के दिन रेफर करते हैं एज टीसीपी स्लैश आईपी। इस चीज को अक्सर हैंडशेक भी कहा जाता है क्योंकि अलग-अलग टाइप के कंप्यूटर्स एक दूसरे से हाथ मिला रहे हैं और एक दूसरे की भाषा समझ पा रहे हैं। जनवरी फर्स्ट 1983 में आरपानेट ने इस टीसीपी स्लैश आईपी प्रोटोकॉल को अडॉप्ट कर लिया। लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम तक दोस्तों Internet सिर्फ अवेलेबल था यूनिवर्सिटीज के पास, साइंटिस्ट के पास और सरकारों के पास। इन सब के बीच में इंफॉर्मेशन शेयर करने के काम आता था। आम जनता ने Internet को अभी तक नहीं चखा था। आम लोगों के पास Internet तभी आ पाया जब World Wide Web www का इन्वेंशन हुआ। बहुत से लोग एक्चुअली में दोस्तों Internet और World Wide Web को एक दूसरे से कंफ्यूज कर देते हैं, लेकिन रियलिटी में ये दो अलग-अलग चीजें हैं। World Wide Web बेसिकली एक सबसे कॉमन तरीका है जो Internet पर डेटा अवेलेबल है उसे एक्सेस करने का। जब आप ब्राउजर खोलते हैं अपना और उस पर किसी वेबसाइट पर जाते हैं www वेबसाइट का नाम लिखकर, तो यहां पर आप वेब का इस्तेमाल कर रहे हैं, World Wide Web का इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन अगर आप अपने स्मार्ट टीवी पर नेटफ्लिक्स की ऐप खोलकर नेटफ्लिक्स देख रहे हैं तो आप World Wide Web को एक्सेस नहीं कर रहे हैं, आप नेटफ्लिक्स की ऐप के जरिए Internet पर मौजूद डेटा को एक्सेस करने लग रहे हैं। एक एग्जाम्पल से समझाता हूं। इमेजिन कीजिए एक मैप जिस पर आप अलग-अलग शहर को देख सकते हैं, टाउन्स को देख सकते हैं, और उन शहरों को सड़कों से कनेक्ट किया गया है। तो Internet बेसिकली सड़कों की तरह है जो कनेक्शन लाइंस बिछाई जा रही हैं शहरों और टाउन्स के बीच में। World Wide Web एक्चुअली में वो चीज है जो आपको सड़कों पर दिखाई देती है, जैसे कि घर और दुकानें। और जो गाड़ियां सड़कों पर चलने लग रही हैं वो एक्चुअली में डेटा है जो मूव अराउंड करने लग रहा है Internet पर। कुछ गाड़ियां इन सड़कों से गुजरती हैं World Wide Web के जरिए, यानी सड़कों पर मौजूद घरों के जरिए, लेकिन हर गाड़ी को वहां से गुजरने की जरूरत नहीं है। अगर आप दिन भर Facebook पर बैठे हैं, ट्विटर पर हैं, स्काइप पर बात करते हैं अपने स्मार्टफोन के द्वारा किसी और के साथ, एक्सबॉक्स पर गेम खेलते हैं ऑनलाइन और नेटफ्लिक्स पर कोई शो देखते हैं, तो पूरे दिन आप Internet पर थे लेकिन वेब पर नहीं थे, क्योंकि वेब पर आप तभी होंगे जब आप अपने ब्राउजर में यूआरएल लिखेंगे और उस वेबसाइट पर जाएंगे स्पेसिफिकली। तो इस World Wide Web को इन्वेंट किया था एक British scientist Tim Berners lee ने, जो सर्न में काम कर रहे थे। ये इन्होंने किया था 1990 में, और 1991 में इन्होंने अपना सॉफ्टवेयर ओपनली पब्लिक के सामने अवेलेबल कर दिया free of cost.
Berners-Lee developed the software to more easily follow threads of knowledge within the information stored throughout the Internet. The crisscrossing of these myriad threads across the globe reminded him of a web, so he named his invention the World Wide Web.
ये इन्वेंट करने के पीछे इनका बेसिकली पर्पस ये था कि दुनिया में कोई भी इंसान किसी भी और इंसान के साथ कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर कर पाए कभी भी। और इनके इस इन्वेंशन की खास बात यह थी कि दुनिया में किसी के पास भी बस कंप्यूटर होने की जरूरत थी और Internet का एक्सेस चाहिए था, और इनके इस इन्वेंशन का वो फायदा उठा सकता था। ना सिर्फ Internet पे मौजूद डेटा को एक्सेस किया जा सकता था, बल्कि इनके इस इन्वेंशन के द्वारा और चीजें बिल्ड भी करी जा सकती थी, अपनी वेबसाइट्स खुद से बनाई जा सकती थी। एक जबरदस्त सेल्फलेस काम किया इन्होंने दुनिया में कुछ अच्छा करने के लिए। लेकिन आज के दिन Tim Berners lee का मानना है कि इनका कोट है स्पेशली, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं, we demonstrated that the web had failed instead of served humanity as it was supposed to have done and failed in many places. इनका मानना है कि वेब आज के दिन कई मायनों में फेल हो चुका है। ये कोट कहते वक्त ये बेसिकली रेफर कर रहे थे कैम्ब्रिज एनालिटिका के स्कैम के बारे में। टिम का कहना है कि इन्होंने वेब इसलिए बनाया था ताकि हर इंसान Internet का फ्रीली इस्तेमाल कर सके, लेकिन आज के दिन कुछ कंपनीज ने अपनी मोनोपोली जमा ली है Internet पर, जैसे कि Facebook और Google, और जबरदस्त सेंट्रलाइजेशन देखने को मिली है। शुरुआत में जो 1990s का जमाना था, उस वक्त हर कोई वेब का इस्तेमाल करता था ईमेल्स के थ्रू। ईमेल्स के थ्रू कम्युनिकेशन किए जाते थे और आपकी जो इंफॉर्मेशन थी और आपका जो डेटा था वो डायरेक्ट होता था इन ईमेल कंपनीज के सर्वर्स के थ्रू, जैसे कि जीमेल, याहू मेल या हॉटमेल। उसके बाद आया वेब 2.0, जिसे हम सोशल मीडिया का वेब करके बुलाते हैं। आज के दिन ज्यादातर इंफॉर्मेशन को रूट किया जाता है इन बड़ी-बड़ी सोशल मीडिया कंपनीज के सर्वर्स के थ्रू। और जैसा मैंने बताया वीडियो के शुरू में, कुछ कंपनीज जैसे कि Facebook तो इस हद तक पहुंच गई कि इन्होंने टेलीफोन प्रोवाइडर कंपनीज के साथ पार्टनरशिप करनी शुरू कर दी कि हमारी ऐप आप फ्री में दो लोगों को, और अगर उन्हें बाकी Internet को एक्सेस करना है तो उन्हें उसके लिए अलग से डेटा चार्जेस देने पड़ेंगे। तो इसलिए कुछ लोगों के लिए अब मतलब Internet का सिर्फ Facebook ही रह गया। ऐसी सिचुएशंस को काउंटर करने के लिए बहुत से लोग इंक्लूडिंग टिम बात करते हैं वेब 3.0 की, यानी Internet का फ्यूचर क्या होगा। वो चाहते हैं Internet का वापस से एक डिसेंट्रलाइज्ड फ्यूचर बने, एक ऐसा Internet जो किसी एक कंपनी के कंधों पर ना टिका हो, एक ऐसा Internet जो किसी दो तीन कंपनीज के द्वारा मोनोपोलाइज ना किया गया हो, और एक ऐसा Internet जो पूरी तरह से क्रैश नहीं कर जाता, लोगों की जिंदगी पर असर नहीं डालता अगर एक कंपनी के सर्वर्स क्रैश कर जाते हैं तो। बहुत से लोग अपने आइडियाज लेकर आए हैं इस नए डिसेंट्रलाइज्ड Internet को लेकर। जैसे कि जर्मनी में एक यंग कोडर ने एक डिसेंट्रलाइज्ड वर्जन बनाया ट्विटर ऐप का, जिसे मास्टोडन करके कहते हैं। ब्लॉकचेन जैसी टेक्नोलॉजीज भी यही decentralization लाने की कोशिश करती हैं हमारे फाइनेंशियल सिस्टम में। अब इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या दोस्तों कि Tim Berners lee भी खुद के एक प्लेटफॉर्म पर काम कर रहे हैं अपने अपनी मर्जी का वेब 3.0 बनाने के लिए। इनके प्लेटफॉर्म का नाम है सॉलिड। सॉलिड ये कहते हैं कि ऐसा प्लेटफॉर्म है जो इंडिविजुअल्स को खुद से अथॉरिटी देता है अपने डेटा को कंट्रोल में रखने की, इंस्टेड ऑफ कि हम अपना डेटा इन बड़ी-बड़ी कंपनीज के हाथों में दें। इनकी राय में सॉलिड जो है वो बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेगा कि आप अपना डेटा अपने पास कैसे रख सकते हैं अगर कोई सोशल नेटवर्क सॉलिड का इस्तेमाल करता है अपने आप को बनाने के लिए। यानी कोई सोशल नेटवर्क अगर सॉलिड के ऊपर बिल्ड अपॉन है तो उसमें क्या होगा, आपका डेटा एक पर्सनल पॉड में स्टोर किया जाएगा इंस्टेड ऑफ कि आपका डेटा इन कंपनीज के सर्वर में स्टोर किया जाए। तो ये कुछ नए आने वाले तरीके हैं दोस्तों जिसकी मदद से Internet और वेब को और डिसेंट्रलाइज करने की कोशिश करी जा रही है। ये होगा वेब 3.0 जिसमें डिसेंट्रलाइज्ड एप्स होंगी और डिसेंट्रलाइज्ड वेब होगा। एक्चुअली में ये कितना सक्सेसफुल हो पाता है ये तो टाइम ही बताएगा। और अगर आपको ये सारी बातें काफी कंफ्यूजिंग लग रही हैं तो थोड़ा और पढ़ने की कोशिश कीजिए इसके बारे में। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक और वीडियो मैं आपको रेकमेंड करूंगा। अपना पुराना एक वीडियो जो मैंने Internet पे बनाया था वो भी आपको पसंद आएगा, क्योंकि वो भी सिमिलर से ही टॉपिक पर है कि Internet को कंट्रोल कौन करता है, Internet एक्चुअली में चलता कैसे है। उस वीडियो का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।